जब हम कोई भी काम करते हैं तो पहले सोचते हैं, बाद में सही लगा तो वो काम करते हैं। यानी कि हमारे सारे काम करने या ना करने का फैसला दिमाग ही करता है। क्या आपको पता है कि हमारा दिमाग दो हिस्सों में बटा है, चेतन मन और अवचेतन मन, जिसे हम कॉन्शियस माइंड और सबकॉन्शियस माइंड भी कहते हैं। जो काम हम सोच समझ कर करते हैं, जैसे लिखना, पढ़ना, दोस्तों के साथ खेलना, यानी कि जो काम हम अवेयर रहकर करते हैं वो सारे काम हमारा कॉन्शियस माइंड करता है। और जो काम हम अननोइंगली कर देते हैं वो सारे काम सबकॉन्शियस माइंड करता है। जैसे पैर में कांटा चुभा तो पैर अपने आप ऊपर उठ जाएगा। अगर गलती से कोई गर्म चीज़ पकड़ ली तो हम अपने आप छोड़ देते हैं। कभी-कभी कुछ सोचते सोचते या किसी से बातें करते करते ही हम घर पहुंच जाते हैं, तब हमें रास्ता कौन दिखाता है? ये सारे काम सबकॉन्शियस माइंड ही करता है। क्या आप जानते हो कि हम जो भी काम करते हैं उसमें टेन परसेंट कॉन्शियस माइंड और नाइन्टी परसेंट Subconcious Mind काम करता है। हम जो भी डिसीज़न लेते हैं या तो जो भी हमारी आदतें हैं वो सबकॉन्शियस माइंड में स्टोर रहती हैं। हमने बहुत लोगों को कहते सुना है कि आदत आसानी से नहीं छूटती है, पर ये नहीं जानते कि इसके पीछे क्या रीज़न है। हमारा सबकॉन्शियस माइंड है वो कॉन्शियस माइंड से कई गुना ज़्यादा पावरफुल है। हमारी लाइफ में बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो कि हमें पता है कि हमें ये नहीं करना चाहिए, फिर भी हम कर देते हैं। ऐसा क्यों? क्योंकि जो हमें नहीं करना है वो सिर्फ हमारे कॉन्शियस माइंड को पता है, पर सबकॉन्शियस माइंड को तो पता ही नहीं है, और वो काम सबकॉन्शियस माइंड हमसे करवा देता है। अगर कोई ऐसी चीज़ जो आप करना चाहते हो वो सबकॉन्शियस माइंड तक पहुंचा दो तो वो काम कैसे करना है उसके रास्ते खुद निकाल लेता है और कॉन्शियस माइंड को आदेश देकर वो काम हमसे करवा ही लेता है। सबकॉन्शियस माइंड की पावर हमारी सोच से बहुत ज़्यादा है। यानी कि आपका कोई सपना है जो लाइफ में आप करना चाहते हो, वो सबकॉन्शियस माइंड को दे दिया तो उसके लिए आपसे मेहनत भी करवाएगा और चमत्कार यानी मिरेकल कर देगा। जब कोई बात सबकॉन्शियस माइंड में जाती है तो वो ये नहीं जानता कि ये सही है या गलत, सच है या झूठ। उसे हम जो भी देते हैं वो एक्सेप्ट करके उसके ऊपर काम करना शुरू कर देता है। सही गलत सोचने का काम कॉन्शियस माइंड का है। अगर लाइफ में सक्सेस होना है, कुछ हासिल करना है, तो सबसे पहले ये सीखना ज़रूरी है कि सबकॉन्शियस माइंड को संदेशा कैसे दिया जाए। तो नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि आप अपने सबकॉन्शियस माइंड को मैसेज देकर कैसे सक्सेस पा सकते हो। तो अगर अभी तक आपने मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर दीजिए और बेल आइकन दबाना मत भूलिए ताकि आपको नोटिफिकेशंस मिल जाए। धन्यवाद।